नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आ गया हूं। हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग थंबनेल पर देख सकते हैं, Beltron डीईओ प्रोग्रामर अपडेट। हाँ दोस्तों, Beltron के डाटा एंट्री ऑपरेटर और प्रोग्रामर के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट यानी कि बिग अपडेट निकल कर आ रही है। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, सीबीटी फेल छात्र के लिए अपडेट है, पुनः एग्जाम देने का ज़बरदस्त मौका और ये अंतिम मौका है। यानी कि अगर आप सीबीटी का एग्जाम जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो हुआ था, अगर आप उसमें फेल कर गए थे, पास नहीं हो पाए थे, उत्तीर्ण नहीं हो पाए थे, अर्थात कि आप लोग अनुत्तीर्ण हो गए थे, तो ऐसे अभ्यर्थियों को एक बार जो है मौका दिया जा रहा है Beltron की तरफ से। दोस्तों इस सीबीटी एग्जाम में कौन-कौन अभ्यर्थी सम्मिलित हो पाएंगे और कौन ऐसे अभ्यर्थी हैं जो सम्मिलित नहीं हो पाएंगे, इस चीज़ को लेकर बहुत बड़ी कंफ्यूजन है और बहुत सारे स्टूडेंट जो है कहीं ना कहीं परेशान हो रहे हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी जानकारी दी जाएगी कि ये सीबीटी का एग्जाम किन किन अभ्यर्थी के लिए लिया जा रहा है और कौन कौन अभ्यर्थी इसमें शामिल हो पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना समय बर्बाद के हम लोग वीडियो के मेन टॉपिक पर आते हैं और आज के डेट में जो Beltron के ऑफिशियल वेबसाइट पर जो नोटिस डाला गया है, उस नोटिस में किन किन बातों को मुख्य रूप से ध्यान देने योग्य है वो सारा चीज़ हम लोग जानते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार Helping Gaurav यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो अभी के अभी आप Helping Gaurav यूट्यूब चैनल को SCBRIBE कर लें और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। और साथ ही दोस्तों सीबीटी एग्जाम से संबंधित या फिर Beltron स्टेनोग्राफर प्रोग्रामर के लिए अगर आप समय समय पर अपडेट की अपेक्षा रखते हैं तो अभी के अभी हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना समय बर्बाद किए हम लोग जो है सबसे पहले डाटा एंट्री ऑपरेटर का नोटिफिकेशन दिखाते हैं, उसके बाद हम लोग प्रोग्रामर का भी दिखाएंगे। क्योंकि दोस्तों अलग अलग स्टेप में जो है नोटिस जारी की गई है, डाटा एंट्री ऑपरेटर का अलग, स्टेनोग्राफर का अलग और प्रोग्रामर का अलग। इस वीडियो में मैं जो बात करने वाला हूँ वो सिर्फ डाटा एंट्री ऑपरेटर और प्रोग्रामर की बात करने वाला हूँ और स्टेनोग्राफर के लिए एक स्पेशल वीडियो आप लोग को देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना समय बर्बाद किए हम लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं आपके सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर दिया हूं और आप देख सकते हैं Bihar state electronic development corporation limited, यहाँ पे Beltron का एड्रेस वगैरह डाला गया है, यहाँ पे Beltron का लोगो आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे पत्रांक और यहाँ पे आपको दिनांक दिख जाएगा। दिनांक दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं तेईस नौ दो हज़ार बाईस यहाँ पे डाला गया है, यानी कि ये नोटिफिकेशन जो है तेईस नौ को ही जो है आप बोल सकते हैं कि तैयार कर लिया गया था। लेकिन दोस्तों अपडेट जो है आज किया गया ऑफिशियल वेबसाइट पर, इसलिए दोस्तों वीडियो मैं आज बना रहा हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है कार्यरत डाटा एंट्री ऑपरेटर की चतुर्थ सीबीटी परीक्षा हेतु सूचना। और दोस्तों सूचना क्या दी गई है और पूरा क्या मामला ये आपको यहाँ पे समझना होगा। जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, कहा गया है कि ज्ञात है कि Bihar state electronic development corporation limited Beltron के माध्यम से संविदा पर कार्यरत सभी डाटा एंट्री ऑपरेटरों के लिए सीबीटी आधारित दक्षता परीक्षा पास करना आवश्यक है। यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का जो एग्जाम है वो सभी अभ्यर्थी के लिए पास करना अति आवश्यक है। जो अभ्यर्थी पूर्व में आयोजित दक्षता परीक्षा में असफल रहे यानी कि पास नहीं हो पाए, उनके लिए एक और अवसर दिया जा रहा है। परीक्षा 16 अक्टूबर को होगी तथा शीघ्र ही एडमिट कार्ड जो है आप देख सकते हैं Beltron का ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे दिया गया है पर उपलब्ध हो जाएगा, जहाँ से वे इसे डाउनलोड कर सकेंगे। उसके बाद आगे बढ़े तो देख सकते हैं यहाँ पे कहा गया है दिन, समय एवं परीक्षा स्थल का विवरण एडमिट कार्ड में अंकित होगा। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहूँगा परीक्षा स्थल के बारे में कि Beltron जितने भी एग्जाम लेती है वो पटना में ही लेती है, तो इस चीज़ को लेकर आप लोग जो है बिल्कुल निश्चिंत रहिए कि एग्जाम जो है आप लोगों का पटना में होने वाला है। लेकिन सबसे मुख्य बात यह है कि इस एग्जाम में कौन-कौन स्टूडेंट शामिल हो पाएंगे। क्योंकि दोस्तों आप कह सकते हैं कि 2019 में जो Beltron जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो रजिस्ट्रेशन ओपन की थी और बहुत सारे अभ्यर्थी यानी कि लाखों की संख्या में अभ्यर्थी वहाँ पर एग्जाम दिए थे और उसमें से सिर्फ सात हज़ार तीन सौ ग्यारह कैंडिडेट का ही मुख्य पैनल बन पाया था मुख्य रूप से। बाकी बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे जो है सीबीटी में फेल कर गए और बहुत सारे स्टूडेंट जो में फेल कर गए। तो यहाँ पे क्या वैसे अभ्यर्थी को मौका मिलेगा? तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसा दोस्तों बहुत सारा कमेंट मेरे पास आ रहा था कि इस पर आप लोग ज़रूर वीडियो बनाइए, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट कहा गया है कि कार्यरत डाटा एंट्री ऑपरेटर की चतुर्थ सीबीटी परीक्षा, यानी कि जो डाटा एंट्री ऑपरेटर कार्यरत हैं। अब बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको कंफ्यूजन होगी और होना भी लाजमी है, लेकिन मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा, आप लोग को इसके नॉलेज नहीं होगा तो आप लोग समझ लीजिए कि Beltron के माध्यम से बहुत सारे विभाग में डाटा एंट्री ऑपरेटर काम कर रहे हैं। चाहे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कोई पाँच साल से, कोई सात साल से, कोई दस साल से, कोई बीस साल से कार्यरत है। और Beltron एक जो है आप कह सकते हैं कि अपने आप में जो है बदलाव की और यहाँ पे दक्षता परीक्षा यानी कि सीबीटी बेस्ड टेस्ट पास करना उन्होंने आवश्यक कर दिया। ऐसे में क्या हुआ कि जो कैंडिडेट पूर्व से काम कर रहे हैं उनके लिए भी ये लागू किया गया कि नहीं आप काम कर रहे हैं ये बात सही है, लेकिन एग्जाम में जो है पास करना ही करना होगा। तो उसके लिए दोस्तों ये निकाला गया है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो पाँच साल से सात साल से काम कर रहे हैं और उनको तीन बार पूर्व में मौका दिया जा चुका है। जब 2019 के कैंडिडेट का एग्जाम हुआ था, ठीक उससे दो तीन महीना पहले आप कह सकते हैं चार महीना पहले भी उनको मौका दिया गया था, लेकिन उसमें भी बहुत सारे कैंडिडेट थे जो पास नहीं कर पाए थे। तो उनके लिए ये चौथा मौका है। और देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट कहा गया कि कार्यरत डाटा एंट्री ऑपरेटर उनके लिए एक चौथा मौका है। लेकिन यहाँ पे जो Beltron के 2019 के जो कैंडिडेट हैं, जो आप कह सकते हैं इस नोटिफिकेशन को देखकर बहुत ही ज़्यादा जो है उत्तेजित हो गए और उनको लगा कि मुझे मौका मिलने वाला है, तो ऐसा नहीं है। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो इस बात को पूछते हैं क्या भविष्य में हम लोगों को मौका मिलेगा, क्योंकि लाखों की संख्या में स्टूडेंट भी थे। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि अभी कुछ भी नहीं कहा, कहा जा सकता है, वेट एंड वॉच की स्थिति बनी है। हो सकता है आपको मौका मिले भी या फिर हो सकता है आपको मौका नहीं भी मिले, क्योंकि इन लोगों को पास करवाना Beltron के लिए इसलिए आवश्यक हो गया है क्योंकि ये कहीं ना कहीं विभाग में पहले से कार्यरत है।
जबकि आप अभी कार्यरत नहीं हैं, इसलिए हो सकता है कि Beltron इसमें क्या डिसीजन लेगी, ये देखने वाली बात होगी। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से और इस नोटिफिकेशन के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि ये सीबीटी परीक्षा सिर्फ उनके लिए है जो कहीं ना कहीं विभाग में कार्यरत हैं, ना कि 2019 के कैंडिडेट जो आप कह सकते हैं कि एमसीक्यू में फेल कर गए थे, पास नहीं कर पाए थे, उनके लिए इस आप कह सकते हैं नोटिस में कुछ भी मतलब नहीं बनता है और उनका इससे कोई लेना देना नहीं है। तो चलिए दोस्तों, ये तो हम लोग बात कर लिए डाटा एंट्री ऑपरेटर की। अब हम लोग बात कर लेते हैं प्रोग्रामर की और प्रोग्रामर के नोटिस को हम लोग ओपन करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग प्रोग्रामर के नोटिफिकेशन को ओपन कर लेते हैं। लोग देख सकते हैं मैं आपके सामने यहाँ पे जो है प्रोग्रामर का भी नोटिफिकेशन ओपन कर दिया हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं पत्रांक दिया गया है, दिनांक जो है तेईस तारीख का भी यहाँ मेंशन किया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कहा गया है कार्यरत प्रोग्रामर की तृतीय सीबीटी परीक्षा, यानी कि वैसे प्रोग्रामर जो पहले से बहुत सारे विभाग में कार्यरत हैं लेकिन सीबीटी का एग्जाम पास नहीं कर पाए हैं, उनको जो है उनके लिए ये तीसरा मौका है। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए चौथा और प्रोग्रामर के लिए तीसरा मौका है। आप देख सकते हैं वहाँ पे सेम वही जानकारी यहाँ पे सारा कुछ डाला गया है। एग्जाम के बारे में यहाँ पे 16 तारीख की चर्चा की गई है कि 16 तारीख को प्रोग्रामर का एग्जाम जो है होने वाला है। एडमिट कार्ड की यहाँ पे देख सकते हैं सूचना दी गई है कि अभ्यर्थी का एडमिट कार्ड शीघ्र ही जो है Beltron के ऑफिशियल वेबसाइट जो यहाँ पे दिया गया है पर उपलब्ध हो जाएगा, जहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकेंगे। दिन, समय और परीक्षा का स्थल जो है आपको एडमिट कार्ड में मिलेगा। जैसा कि मैंने आपको पूर्व में ही बताया कि परीक्षा का स्थल जो है वो आपको पटना में ही देखने को मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि दोनों नोटिफिकेशन के माध्यम से आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो गया हो। यहाँ पे दो अलग अलग मैं नोटिस आपको दिखाया, एक तो प्रोग्रामर का, एक डाटा एंट्री ऑपरेटर का। डाटा एंट्री ऑपरेटर वैसे ऑपरेटर जो कहीं ना कहीं कार्यरत हैं उनके लिए एग्जाम होने वाला है, और प्रोग्रामर का भी सेम ही है जो कहीं ना कहीं कार्यरत हैं लेकिन सीबीटी एग्जाम पास नहीं कर पाए थे उनके लिए है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो के माध्यम से आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। और जो 2019 के कैंडिडेट हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर जो पास नहीं कर पाए थे उनका सारा कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में। और जाते आते एक बार फिर से मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो अभी के भी आप Helping Gaurav यूट्यूब चैनल को SCBRIBE कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।